जन्माष्टमी हर साल धूमधाम से मनाया जाता है और इस साल भी जन्माष्टमी से पहले जो उत्साह है लोगों में वो देखने के लिए मिल रहा है। अभी हम मौजूद है iskcon temple में और हमारे साथ जुड़े हुए हैं कृष्ण कृपा दास जी जो कि प्रेसिडेंट हैं। हम इनसे जुड़ते हैं और हम जानने की कोशिश करते हैं कि क्या कुछ खास रहेगा इस बार जन्माष्टमी में और सबसे बड़ी दुविधा लोगों में चल रही है कि जन्माष्टमी कब है और किस दिन क्या कुछ होगा। बहुत बहुत स्वागत है आपका kashish news पे।
हाँ, हरे कृष्णा, बहुत बहुत धन्यवाद।
अच्छा, लोगों में काफ़ी दुविधा है कि जन्माष्टमी आखिर किस दिन हम लोग करेंगे।
वैसे दुविधा नहीं होनी चाहिए। आप देखिए, जितनी भी चीज़ें चलती हैं, आ, हम लोगों का, वैष्णवों का, गृहस्थ का तिथि और नक्षत्र पर चलता है। तो जी भी हमारा तिथि आती है, दिवस आता है, डेट आता है, तो वो सब, आ, उसी तरह से होता है। क्योंकि वैष्णव जो लोग हैं वो उदय तिथि मानते हैं। तो जो हमारा कल का अष्टमी रात में हो रही है, तो लोग अष्टमी को मानते हैं, इसलिए अष्टमी को भगवान आए। गृहस्थ लोग उसको मनाते हैं। लेकिन जो वैष्णव लोग होते हैं वो रोहिणी नक्षत्र और अष्टमी, तो दोनों सात तारीख को है, इसलिए सात तारीख को ही हम लोग भी मना रहे हैं भगवान श्री कृष्ण का जन्माष्टमी।
इस बार क्या कुछ खास रहेगा iskcon temple में, क्या कुछ खास रहेगा?
इस बार तो देखिए हमारे थीम जो है वृंदावन का है, क्योंकि बिहार है, बिहार में बांके बिहारी जी यहाँ आ चुके हैं। तो बांके बिहारी वृंदावन से सब हमारे कलाकार भी आ रहे हैं उनके लीलाओं को दिखाने के लिए, कैसे जन्म हुआ, कैसे पूतना को मारे, अलग-अलग लीलाएं किए, और वो सब दर्शाया जाएगा।
दो तीन दिन का प्रोग्राम सुन रहे हैं कि होगा, दो दिन का प्रोग्राम हो रहा है।
दो दिन का है जी, दो दिन का है।
तो प्रसाद में इस बार क्या कुछ रहेगा?
और उसके साथ साथ हमारा पूरे दिन दर्शन है, सजावट होगी आ, लाइट एंड साउंड के साथ, प्लस आ, फूलों के साथ अच्छा सजावट होगी, जिसे फूल बंगला तो नहीं कहा जा सकता है, लेकिन फूलों की बहुत सुंदर सजावट होगी भगवान के विग्रह का, भगवान के दरबार का, भगवान के बाहर का, मंदिर का। तो ये बाहर से फूल भी हम लोगों ने ऑर्डर दिया है। उनके लिए विशेष तरह का मालाएं बन, जैसे वर वधू को माला बन दिया जाता है, तो वैसे सुंदर सुंदर हम लोग मालाएं, ड्रेस वृंदावन से हमने मंगाया है। इस बार पत्थर जड़ा हुआ है उस ड्रेस में, तो काफ़ी हमारे ठाकुर जी इस बार सुंदर लगने वाले हैं। और पूरे दिन हमारे जो स्पॉन्सर किए हैं क्या बोलते हैं, कलश, चांदी के कलश से भगवान का अभिषेक किया जाएगा। तो वो दिन में चलेगा बारह से सात बजे तक। सात बजे से फिर आपका दर्शन पूरे दिन चलता रहेगा।
अच्छा, रात को पूजा कब से होगी?
अब पूरा पूजा जो है बारह बजे रात को होगी, हाँ, पहले से पूजा तो पहले से शुरू होगी, लेकिन पूजा तो दिन भर चलेगा।
शुरू हो जाएगी। जी।
आप देखिए कीर्तन भजन पूरे दिन चलेगा, प्रसाद वितरण अभिषेक चलता रहेगा। शाम को सात बजे से लेके ग्यारह बजे तक लीला होगी भगवान की।
जी। इस बार प्रसाद में क्या कुछ रहेगा?
प्रसाद में सब अलग-अलग लोगों को, जैसे बुंदिया है या एकादशी प्रसाद का भी हम लोगों ने इस बार व्यवस्था किया है, जो फलाहार है फलाहार भी होगा।
जी।
और लीला के बाद भगवान के पूजा चालू हो जाएंगे। बारह बजे तक हम लोग भगवान का जो जन्म होगा तो अभिषेक उस समय करेंगे, छप्पन भोग लगेंगे। इसके बाद अभिषेक होगा, अभिषेक के बाद फिर भगवान की आरती होगी, फिर भगवान का दूसरा ड्रेस पहनाया जाएगा। दो बजे तक खुला रहेगा इस बार मंदिर।
अच्छा, पिछले बार और इस बार में क्या मतलब डिफरेंसेस है, मतलब क्या कुछ नया इस बार किया गया?
लोगों की आशा है कि बहुत सारे लाखों में आएंगे लोग, पाँच दस लाख हो सकता है आ जाएं लोग।
उसकी व्यवस्था क्या रहेगी?
तो उसकी सुरक्षा की व्यवस्था हम लोगों ने किया, आने जाने की सरकार से भी हम लोगों ने अपील किया है कि लोग पुलिस की व्यवस्था अधिक से अधिक करें, रास्ता बंद करने की व्यवस्था किए हैं। और अंदर में भी हम लोग अपना खुद का बाउंसर वगैरह और काफ़ी सुरक्षा की व्यवस्था किए हैं। लोगों को किसी प्रकार का तकलीफ न हो भगवान का दर्शन करने में, भगवान का भजन करने में, इसकी इस बार पूरी व्यवस्था हम लोगों ने किया है। वॉलंटियर हम लोगों ने करीब एक सौ से दो सौ वॉलंटियर तैयार किया है, जो हर जगह लोग गाइड करेगा कहाँ जाना है, कैसे जाना है, तो ये चलता रहेगा।
जी। बिल्कुल बिल्कुल। तो इस बार जन्माष्टमी में लोगों के लिए कितनी एक्साइटमेंट न्यूज़ है कि दो दिन तक जो भी प्रोग्राम रहेगा वो चलेगा, साथ ही साथ बारह बजे से पूजा हो जाएगी। और जितनों को भी डाउट था कि छः तारीख को है या सात तारीख को, तो इन्होंने साफ तौर पे बता दिया सात तारीख को जन्माष्टमी है। लोग धूमधाम से मनाते हैं और iskcon temple में अभी से ही चहल पहल दिखना शुरू हो गया। तो जन्माष्टमी में क्या कुछ होता है देखना लाजमी रहेगा। बने रहे kashish news के साथ, मैं काजल सर्विस।